क्या होगा? क्वेश्चंस क्या दिया गया था जो आपके स्क्रीन के सामने दिख रहा है, ठीक है। मॉर्निंग की क्लास में भी ये क्वेश्चंस मैंने आपको बताया था। क्वेश्चंस क्या था आपका, टाइटैनिक किस दिन उत्तरी अटलांटिक में क्या हो गया था बच्चों, ये डूब गया था, ऐसा क्वेश्चन था। तो जहाँ पे एयर में थोड़ा दिक्कत आ गई थी, जहाँ पे मैंने आप लोगों को 1913 बताया था, 15 अप्रैल 1912 उसका सही आंसर होना चाहिए। Satish Kumar ji good evening, Pooja Kumari ji good evening. सभी लोग जैसे जैसे लाइव आते हो वैसे वीडियो को लाइक भी करते रहिए, ठीक है। और आज हम लोग जनरल साइंस के क्वेश्चंस पढ़ेंगे। जैसे आप लोगों को थंबनेल में दिख रहा था, ये क्वेश्चंस करेक्ट करने के लिए थंबनेल पे रखा गया था, ठीक है। तो उसके साथ साथ हम लोग यहाँ पे थोड़ा बात कर लेते हैं क्रैश कोर्स से संबंधित। एसएससी जेई का एग्जाम आपका अगले 2-3 महीने में हो जाएगा, तो उसके लिए हमारा लगभग क्रैश कोर्स के अंदर 80% के आसपास कंप्लीट हो चुका है कोर्स, ठीक है। तो सभी लोग ध्यान दें कि अगर कोई भी बच्चा यहाँ पे एसएससी जेई के लिए जनरल स्टडी का कोर्स अगर परचेज करना चाहता है तो ये हमारे दो कोर्स हैं जिसमें 100 यहाँ पे क्या दिया गया, 100 आवर और 50 आवर के दो अलग-अलग कोर्स दिए गए। तो एंड में हम लोग इस पे भी बात करेंगे किस तरह से आपको ये कोर्स परचेज करना होगा जो बच्चा परचेज करना चाहता है, ठीक है। Crash course for the SSC JE 2019-20 के लिए पहला क्वेश्चन, क्वेश्चन यहाँ पे स्लाइड नंबर थर्ड है, लेकिन इंडिकेट करता है क्वेश्चन आपका क्वेश्चन नंबर 3 है। Humidity of the air measured by, वायु की आर्द्रता मापी जाती है। क्वेश्चंस क्या दिया गया, अच्छा क्वेश्चन है कि वायु की आर्द्रता किसमें मापी जाती है, ठीक है। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर क्या आएगा, जो क्वेश्चन आपके सामने दिया गया, हाइग्रोमीटर में, नैनोमीटर में, या ग्लूकोमीटर में, या बोरोमीटर में। समझ रहे हो। क्वेश्चन नंबर 1 क्या दिया गया बच्चा, अच्छा क्वेश्चन है एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से, ठीक है ना। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या आएगा, जो हम लोग बच्चा आर्द्रता मापते हैं वो किसमें मापते हैं, हाइग्रोमीटर में मापते हैं। जो हमारे एटमॉस्फेयर की क्या होती है, ह्यूमिडिटी होती है, उसे किसमें मापा जाता है, तो हाइग्रोमीटर से मापा जाता है, ठीक है। नेक्स्ट पढ़ेंगे हम लोग अगले क्वेश्चन के और क्वेश्चन नंबर 4 क्या दिया गया, instrument measuring the low temperature is the called. जहां पे न्यूनतम ताप को क्या करना होगा, मेजर करना होगा, मापना होगा, वहां पे कौन से यंत्र का प्रयोग किया जाएगा। ये सारे के सारे बच्चे आपका एसएससी जेई बेस्ड क्वेश्चन है, ठीक है। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर क्या आएगा, यहाँ पे क्या दिया गया, डायगोमीटर, क्रोयोमीटर होगा आपका, या क्रोमेटोमीटर होगा, क्रोमेटो फोटोमीटर होगा आपका, या साइनोमीटर होगा। राइट आंसर क्या आएगा बच्चा आपका, इस क्वेश्चन का सही आंसर क्या आएगा जो आपके स्क्रीन के सामने दिया गया यहाँ पे, ठीक है। हाँ, बोरोमीटर बच्चा प्रेशर के लिए, दाब के लिए होता है, बोरोमीटर दाब मापने के लिए होता है, ठीक है। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर क्या आएगा जो आपके स्क्रीन के सामने दिया गया, तो इसका राइट आंसर क्या आना चाहिए, क्वेश्चन नंबर 4 का सही आंसर क्या आएगा, ठीक है। जहाँ पे लो प्रेशर की बात करते हैं हम लोग, लो प्रेशर मापने के लिए किसका प्रयोग किया जाता है, ठीक है। यहाँ पे जल्दी से आंसर दीजिए बच्चा, लो प्रेशर के लिए किसका प्रयोग किया जाता है। तो अच्छा क्वेश्चन है एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से, तो आप लोग यहाँ पे कुछ क्वेश्चन जो भी होगा आपका, ठीक है, कुछ इंपॉर्टेंट चीज़ें आप लोगों के लिए बच्चा होमवर्क के तौर पर रह जाती है, ठीक है, इंपॉर्टेंट चीज़ें इसको आप लोग जरूर ढूंढेंगे कि लो प्रेशर के लिए, हाई प्रेशर के लिए हम लोग कहाँ किसका प्रयोग करते हैं, समझ लो। नेक्स्ट बढ़ते हैं हम लोग अगले क्वेश्चन पर। अगला question, dioptre is the unit of, dioptre किसकी इकाई होती है, डायोप्टर किसकी इकाई होती है, ऐसा भी क्वेश्चन है, ठीक है, डायोप्टर किसकी इकाई। आगे आने वाला बच्चा हाई प्रेशर और लो प्रेशर वाली जो चीज़ें होगी इसे हम लोग आगे भी यहाँ पे इंपॉर्टेंट चीज़ें आप लोगों को बताता रहूँगा। डायोप्टर किसकी इकाई होती है, पावर ऑफ लेंस, लेंस की क्षमता, लेंस की फोकस दूरी की, focal length of the lens, यह क्या दिया गया, प्रकाश की तीव्रता, ठीक है ना, और ध्वनि की तीव्रता। सही आंसर क्या आएगा, dioptre is the unit of, ये क्या होता है, power of the lens, lens की जो क्षमता नापी जाती है किसमें नापी जाती है, डायोप्टर में नापी जाती है। ए इस क्वेश्चन का राइट आंसर आएगा। ऋतिक कुशवाहा नया बच्चा है यहाँ पे लगता है मुझे। और साथ ही साथ आज आप लोगों से मैं पूछना चाहूँगा, यहाँ पे जितने भी बच्चे अभी लाइव आ रहे हैं अपनी ब्रांच जरूर बताएंगे आप लोग। मुझे इतना टेक्निकल में मुझे सिर्फ और सिर्फ इंजीनियरिंग की स्पेलिंग आती है, उससे ज़्यादा तो नहीं पता, लेकिन इतना पता है कि आपकी ब्रांचेज होती है इलेक्ट्रिकल, सिविल, मैकेनिकल, ठीक है। तो आप लोग ज़रूर बताएंगे कि आपकी ब्रांच कौन-कौन सी है, ठीक। इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या था बच्चा आपका, तो ए लेंस की क्षमता मापी जाती है, ठीक है। नेक्स्ट बढ़ेंगे हम लोग अगले क्वेश्चन की ओर। What is the process of, यहाँ पे क्या दिया गया प्रोसेस, बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है। प्रोसेस ऑफ the बच्चा आपका conservation is the solid state to directly gases state is called, क्या कहा जाता है, बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ये भी एग्जाम में पूछा जाता है, एग्जाम में क्वेश्चन बच्चा आपका पूछा जाता है, ठीक है। इलेक्ट्रिकल मुझे जहां तक ध्यान था यहाँ पे ज़्यादा से ज़्यादा बच्चे इलेक्ट्रिकल से ही होंगे, जहां तक मुझे ध्यान है कि ज़्यादा बच्चे इलेक्ट्रिकल से ही होंगे। इलेक्ट्रिकल अब तक सारे के सारे बच्चे electrical. SSC J Shubham Soni ji SSC J का पेपर, ठीक है ना, ये लगभग आपका कम से कम ये मान के चलो जून और जुलाई तक ही एग्जाम हो पाएगा, अभी तो एग्जाम, ठीक है। हाँ सभी लोग इलेक्ट्रिकल से मुझे जहाँ तक बचा है, ठीक है ना। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या आएगा, इसे बोलते हैं सब्लिमेशन या ऊर्ध्वपातन। इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या आएगा आपका, सब्लिमेशन या क्या कहा जाता है आपका, ऊर्ध्वपातन भी कहा जाता है। डायरेक्ट यानी कोई भी कोई भी सॉलिड है उस सॉलिड को क्या किया जाता है बच्चा आपका, ठीक है, अगर इसे गर्म ठोस अवस्था से सीधे गैसीय अवस्था में बदलने को क्या कहा जाता है आपका, ठीक, तो इसे क्या कहा जाता है बच्चा आपका। अच्छा क्वेश्चन है एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से। नेक्स्ट बढ़ेंगे हम लोग अगले क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन क्या आएगा, question number seven. Question number seven क्या दिया गया, thickness of the human hair is the generally measure by, मानव के बाल की जो मोटाई होती है औसतन किसमें नापी जाती है। Good evening, good evening all dear student, good evening. इस क्वेश्चन का सही आंसर क्या आना चाहिए, मानव बच्चा, ठीक है, यहाँ पे thickness of the human hair is the generally measure in किसमें मापा जाता है, माइक्रोन में, मिलीमीटर में, नैनोमीटर में या एंगस्ट्रॉन में।
ठीक है ना। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या आएगा? माइक्रोन। समझ रहे हो, समझ रहे हो इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या आना चाहिए बच्चा आपका? जो क्वेश्चन आपके स्क्रीन के सामने दिया गया उसमें क्या आएगा बच्चा आपका, किसमें मापा जाता है? समझ, thickness of the human hair किसमें मापा जाता है। अच्छा क्वेश्चन है, एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से पूछा जाएगा आपका क्वेश्चन, ठीक है ना। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या आना चाहिए जो आपकी स्क्रीन के सामने बच्चा। नेक्स्ट बढ़ेंगे हम लोग अगले क्वेश्चन की ओर। Parsec is the unit measure, parsec में किसको मापा जाता है? Parsec is the unit measurement, ठीक है। पार्सेक किसकी मापन की इकाई है। बहुत अच्छा क्वेश्चन है, ठीक है। नहीं सभी देखो एग्जाम जो कंडक्ट होंगे, सिंपल सी जनरल सी बात है बच्चे, तीन मई से पहले कोई भी एग्जाम नहीं होने वाले, तीन मई के बाद ही होंगे। तो जहां तक अभी जैसे सीजीएल का एग्जाम पेंडिंग था, सीजीएल के बाद ही जो होगा, ठीक है। तो नहीं, जो प्रोसेस होगी, प्रोसेस में जो भी समय लगेगा आपका, वो आपका लगभग जून तक जाएगा, जून और जुलाई तक जाएगा। लेकिन हम इंतजार करेंगे जैसे ही हमारा, जैसे लॉकडाउन खुलता है, स्थिति सामान्य हो, एग्जाम हो जाए, ठीक है। इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या आएगा? तो यहाँ पे याद रखना एस्ट्रोनॉमिकल डिस्टेंस, खगोलीय दूरी मापने के लिए, समझ रहे हो, खगोलीय दूरी मापने के लिए। नेक्स्ट चलेंगे हम लोग, what is the unit of physical quantity induction. बहुत बढ़िया क्वेश्चन आपका, भौतिक मात्रक यानी कि प्रेरकत्व का इकाई क्या होती है। यहाँ पे इसी वजह से आप good evening Roshni Rajveer ji, good evening, ठीक है। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या आएगा बच्चा आपका? तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर आएगा आपका क्या है? हेनरी। इंडक्शन का क्या होता है बच्चा आपका? इंडक्टेंस की बात की गई यहाँ पे, इंडक्टेंस की जो इकाई होती है, यूनिट होती है, वो किसमें मेजर की जाती है? हेनरी में। भौतिक मात्रक जो प्रेरकत्व की इकाई होती है वो किसमें मापी जाती है बच्चा आपका? तो हेनरी में मापी जाती है, ठीक है। नेक्स्ट अगला क्वेश्चन क्या दिया गया? अगला क्वेश्चन ये देख लीजिए आप लोग, अच्छा क्वेश्चन है। अभी आप लोगों को क्या बताया था, लो टेम्परेचर की बात करी थी। अब यहाँ पे क्या आ गया, विच यहाँ पे क्या दिया गया, which of the following device is the best suitable बच्चा आपका, ठीक है ना, सूटेड फॉर the measuring आपका टेम्परेचर इनसाइड ऑफ the, यहाँ पे क्या देगा आपका, ठीक है, यानी कि भट्टियों के अंदर के ताप को मापने के लिए सबसे उचित होगा पायरोमीटर। यहाँ पे हाँ राजकुमार जी न्यू वेलकम आपका, राजकुमार जी बिल्कुल आपका स्वागत है, समझ रहे हो, ठीक है। तो यहाँ पे क्या दिया गया आपका, पायरोमीटर, थर्मोकपल की बात की गई, थर्मोमीटर या थर्मोसिस्ट की बात की गई, समझ रहे हो। अच्छे क्वेश्चंस आते हैं आप लोगों के लिए आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से, ठीक है। यहाँ पे फिजिक्स के क्वेश्चंस ज़्यादा इसलिए भी नहीं रखे जाते क्योंकि फिजिक्स आप लोगों के लिए आसान हो जाती है। इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या आएगा, जहाँ पे भी हाई टेम्परेचर की बात करते हैं तो वहाँ पे क्या होता है, पायरोमीटर का प्रयोग किया जाता है। और लो टेम्परेचर की मैंने आप लोगों को कहा था आपको ढूंढना है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे बढ़ेंगे हम लोग, question number eleven, the SI unit. बच्चे यहाँ पे एसआई यूनिट की बात की गई, ठीक है। त्वरण की एसआई यूनिट क्या होती है, The SI unit of the acceleration is, त्वरण का बच्चा एसआई मात्रक क्या होता है? अच्छा क्वेश्चन है एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से, ठीक है। इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या आएगा बच्चा, ठीक है, इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या आएगा? तो इस राइट का राइट आंसर क्या आएगा बच्चा आपका? मीटर प्रति वर्ग सेकंड, ठीक है, मीटर प्रति वर्ग वर्ग सेकंड बच्चा इस क्वेश्चन का, ठीक है। नेक्स्ट बढ़ेंगे हम लोग अगले क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन क्या आएगा बच्चा, ठीक है, इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या आएगा? The shading आपका यहाँ पे क्या दिया गया, सर्पीले घर्षण में स्थैतिक घर्षण से होता है, क्या होता है बच्चा आपका? अच्छा क्वेश्चन हो गया, क्या दिया गया आपका यहाँ पे स्लाइडिंग जो fraction is the then the बच्चा आपका स्टैटिक फ्रैक्शन क्या होता है, कम दुगना हो, डबल होता है, सेम होता है आपका, एकाकार होता है, ग्रेटर होता है, या क्या होता है बच्चा स्मॉलर होता है। क्वेश्चंस आप लोगों के सामने जो दिया गया क्वेश्चंस का राइट आंसर क्या आएगा, जो sliding fraction is then the आपका स्टैटिक फ्रैक्शन कम होगा या ज़्यादा होगा। इस क्वेश्चन का सही आंसर क्या आना चाहिए। अब इसी तरह से हम लोग कुछ इस वीक में जनरल साइंस के क्वेश्चन जरूर पढ़ेंगे। ग्रेटर होगा, यहाँ पे अभिषेक गौरव जी कह रहे हैं ग्रेटर क्या होना चाहिए, इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या होना चाहिए, दुगना होना चाहिए या स्मॉलर कम होना चाहिए, सर्पीले घर्षण में स्थैतिक घर्षण से कम होगा या ज़्यादा होगा। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या आना चाहिए, इसका राइट आंसर क्या आएगा बच्चा आपका, स्मॉलर होता है, कम होना चाहिए बच्चा, ठीक है, स्मॉलर होगा बच्चा। इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या आएगा आपका, ठीक। नेक्स्ट बढ़ेंगे हम लोग अगले क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन ये रहा आपकी स्क्रीन के सामने। For every action there is the equal to बच्चा opposite reaction is the Newton. ये समझ बच्चा आपका, प्रत्येक क्रिया में उसके तुल्य और एक विपरीत प्रक्रिया होती है, ये न्यूटन का कौन सा नियम है, समझ रहे हो, ये न्यूटन का कौन सा नियम ऐसा कहता है। अच्छा क्वेश्चन है आपका फॉर the बच्चा आपका एवरी एक्शन, समझो क्रिया प्रतिक्रिया का नियम भी कहते हैं, जिसे क्या कहते हैं, समझो जिसे क्या कहते हैं बच्चा आपका, ठीक है। अच्छा क्वेश्चन है एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से आपके क्रिया प्रतिक्रिया का नियम भी कहा जाता है इसे, ठीक है। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या आना चाहिए, थर्ड लॉ, जिसे क्या कहा जाता है बच्चा, न्यूटन का तृतीय नियम, क्रिया प्रतिक्रिया का नियम भी जिसे आप लोग कहते हैं, ठीक है। नेक्स्ट चलते हैं हम लोग अगले क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन क्या रहा, अगला question question number fourteen. Question number fourteen क्या दिया गया, which of the following is the not vector quantity, कौन इनमें से कौन से निम्नलिखित में से कौन सी एक सदिश मात्रक नहीं है। जो भी क्वेश्चन यहाँ पे थ्योरेटिकली है उन्हें मैं आप लोगों को एंड में भी समझा रहा हूँ, ठीक है, तो एंड तक वीडियो को देखते रहिए, आप लोगों को एंड में भी चीज़ें समझाता रहूँगा, ठीक है।
तो इस क्वेश्चन का सही आंसर क्या आएगा? इसमें आवेग, मोमेंटम की बात की गई, यहाँ पे डिस्प्लेसमेंट की बात की गई, बल आगुण यानी टॉर्क की बात की गई या स्पीड, इनमें से कौन सी सदिश मात्रक नहीं है? एक सदिश मात्रक नहीं है। क्वेश्चंस क्या दिया गया? क्वेश्चन नंबर 14 का राइट आंसर क्या आएगा? ठीक है, तो कौन सा नहीं है बच्चा आपका? स्पीड, बहुत बढ़िया, स्पीड क्या नहीं है इसमें से सदिश नहीं है, ठीक है, वेक्टर क्वांटिटी नहीं है, ठीक है। नेक्स्ट चलेंगे हम लोग अगले क्वेश्चंस की ओर, क्वेश्चंस नंबर 15 की ओर। संवेग के परिवर्तन की दर क्या होती है? रेट ऑफ द बच्चा चेंज ऑफ मोमेंटम की बात की गई, तो इसकी दर क्या होती है? ठीक है, तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या आना चाहिए जो आपके सामने दिया गया, ठीक है ना। इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या आएगा बच्चा आपका? तो फोर्स क्या होता है? बल होता है। ये बिल्कुल आसान सा हो गया आपका, ठीक है। अगला क्वेश्चन क्या दिया गया? यदि कोई वस्तु एक वृत्तीय गति में एक समान वेग से चल रही है, क्वेश्चन क्या है? If the body move with uniform speed is the circular motion then, यानी यदि कोई वस्तु बच्चा एक वृत्तीय गति में एक समान वेग से चल रही है तो उसमें बच्चा इसका क्या होगा? त्वरण बढ़ता है। क्वेश्चन क्या दिया गया? इसका त्वरण क्या होगा? एक्सेलरेशन इज द इंक्रीजिंग की बात की गई यहाँ पे, जीरो रहेगी, या आपका क्या होगा? वेलोसिटी इज द चेंजिंग, या क्या रहेगा आपका? वेलोसिटी इज द यूनिफॉर्म की बात की गई, वहां पे क्या होता है? Question number sixteen, question number sixteen क्या दी गई बच्चा? क्वेश्चन नंबर 16 का राइट आंसर क्या आएगा बच्चा? तो वहां पे क्या होगा? इसका वेग एक समान होता है, वेलोसिटी इज द बच्चा क्या हो गया आपकी यूनिफॉर्म, ठीक है। अच्छा क्वेश्चन से बच्चा एक समान रहेगा। अगला question, question number 17, question number 17, question number 17 क्या दिया गया आपके स्क्रीन के सामने देख लीजिए। What is the angle between कैपेस, यहाँ पे क्या दिया गया बच्चा आपका सेंट्रीपिटल जो एक्सेलरेशन एंड यहाँ पे ट्रायंगुलर एक्सेलरेशन की बात करेंगे, ठीक है। अभी केंद्रीय त्वरण और स्पर्श रेखा त्वरण के बीच में कौन होगा, समझो कौन होता है, 90 डिग्री का, 45 डिग्री का, 0 डिग्री का या 180 डिग्री का, ठीक है। इसमें सही आंसर क्या आना चाहिए, ठीक है। अच्छा क्वेश्चन है, क्वेश्चन जो दिया गया बच्चा आपका what is the angle between, यहाँ पे क्या दिया गया आपका सेंट्रीपिटल एक्सेलरेशन की बात की गई और ट्रायंगुलर एक्सेलरेशन की बात की गई, तो कितना होना चाहिए। क्वेश्चन नंबर, क्वेश्चन के साथ मेंशन कीजिए। क्वेश्चन नंबर 17 का यहाँ पे रंजीत कुमार मौर्य जी ने ए आंसर दिया है, पूजा कुमारी ए आंसर, श्यामल बच्चा ए आंसर, बहुत सारे बच्चों ने, ठीक है। इसका राइट आंसर क्या आएगा, ठीक है, तो इसका राइट आंसर क्या आना चाहिए बच्चा आपका बी 45 डिग्री होता है, ठीक है। ये क्या होता है बच्चे, इन दोनों के बीच एंगल बिटवीन सेंट्रीपिटल एक्सेलरेशन और जो आपका, ठीक है, जो स्पर्श रेखा त्वरण के बीच में कोण कितना होता है आपका 40। अगला क्वेश्चन क्या दिया गया, इस क्वेश्चन का आंसर जल्दी से आप लोग देंगे क्वेश्चन नंबर 18 का। क्वेश्चन नंबर 18 का सही आंसर क्या होगा? Motion of the train is the example of, एक ट्रेन की गति किसका उदाहरण होता है? घूर्णन गति का, यहाँ पे क्या दिया गया आपका? रोटेटरी मोशन का दिया गया, स्पिन मोशन का दिया गया आपका, प्रक्षेप्य गति का दिया गया या ट्रांसलेटरी मोशन का दिया गया। समझ लो इन क्वेश्चनों को हम लोग डिटेल में भी पढ़ेंगे बच्चा, इनके बारे में एक्सप्लेन करके जो आप लोगों का बच्चा PAID COURSE का जो क्लास है वहाँ पे हम लोग इनके बारे में डिटेल में सारी चीज़ें पढ़ने वाले हैं, ठीक है। यहाँ पे सिर्फ और सिर्फ हम लोग प्रैक्टिस ही कर सकते हो, समझ रहे हो। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर क्या था, ठीक है। क्वेश्चन नंबर 18 का बच्चा राइट आंसर क्या आएगा आपका? तो डी आएगा आपका, ट्रांसलेटरी मोशन, ठीक है। ट्रांसलेटरी मोशंस इसका राइट आंसर आएगा जो आपके सामने दिया गया था। नेक्स्ट बढ़ेंगे हम लोग अगले क्वेश्चंस पर। अगला क्वेश्चन क्या आएगा? Which of the following not is the vector quantity. इनमें से कौन सी एक सदिश मात्रक नहीं है? इनमें से कौन सा बच्चा एक सदिश मात्रक नहीं है, ठीक है। तो ये क्वेश्चन अच्छा आपका, इनमें से कौन सा बच्चा सदिश मात्रक नहीं है? इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या आना चाहिए, ठीक है, जो आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ठीक है। तो इसमें से कौन सा आएगा आपका? इलेक्ट्रिक, हाँ इलेक्ट्रिक करंट बच्चा, ठीक है ना। कौन क्वेश्चन नंबर 19, क्वेश्चन नंबर 19, क्वेश्चन नंबर 19 क्या कह रहा है, समझ लो। क्वेश्चन नंबर 19 क्या कह रहा है? इलेक्ट्रिक करंट यानी कि विद्युत धारा क्या होती है आपकी, ठीक, इसका बी राइट आंसर आएगा। अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ेंगे हम लोग बच्चा। Is the same of the every point of the rotating बच्चा बॉडी। एक घूर्णन वस्तु पर हर बिंदु पर एक समान होता है, रेखीय वेग, रेखीय गति या आपका कोणीय टॉर्क या कोणीय वेग। क्वेश्चंस क्या आएगा आपका? क्वेश्चन नंबर 20 क्या कह रहा है? यदि कोई बच्चा समझ लो कोई एक घूर्णन वस्तु में हर एक बिंदु पर एक समान होता है, हर एक बिंदु पर एक समान होता है, तो क्या होता है बच्चा वो? यहाँ पे राइट आंसर हो गया कोणीय वेग। समझ रहे हो, एंगुलर जो वे-, वेलोसिटी होती है वो हमेशा क्या होती है, एक समान होती है। अच्छा क्वेश्चन है एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से, तो सभी लोग क्वेश्चनों को याद करते हुए चले बच्चा, ठीक है। नेक्स्ट बढ़ेंगे हम लोग अगले क्वेश्चन की ओर। ये रहा बच्चा आपका क्वेश्चन नंबर 21। क्वेश्चन नंबर 21 क्या कह रहा है? सडनली अगर बैरोमीटर की बात करेंगे हम लोग, बैरोमीटर की जो रीडिंग होती है वो क्या होती है, इंडिकेट ऑफ सडनली क्या हो जाती है बच्चा, फैल इन, ठीक है। बैरोमीटर की रीडिंग अचानक से गिर जाना किसका एग्जाम्पल है? अच्छा क्वेश्चन है एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से क्या दिया गया बच्चा आपका कि यदि बैरोमीटर की जो क्या होती है, ठीक है, तो इस क्वेश्चन का सही आंसर क्या आएगा? तो इसका राइट आंसर क्या आएगा बच्चा कि तूफान का आना क्या इंडिकेट करता है बच्चा, तूफान का आना इंडिकेट करता है, ठीक है। तो इसका राइट आंसर क्या आएगा आपका, हाँ बहुत बढ़िया, ए इसका राइट आंसर है।
नेक्स्ट बढ़ेंगे हम लोग अगले क्वेश्चन की ओर। What is the velocity of ideal fluid, यहाँ पे क्या दिया गया, किसी आदर्श द्रव की श्यानता कितनी होती है, किसी आदर्श द्रव की श्यानता कितनी होती है, ऐसा क्वेश्चन पूछा जाए तो आपका आंसर क्या होगा। एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से हर एक क्वेश्चन आपके एग्जाम के अकॉर्डिंग रखे गए हैं, ठीक है। एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से बच्चा फिजिक्स का आज, ठीक है, कल हम लोग केमिस्ट्री के कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस पढ़ने वाले हैं, ठीक। सभी लोग कमेंट्स में आंसर देते रहिए, सभी लोग कमेंट्स में आंसर सेंड करते रहिए, ठीक है ना। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या आएगा बच्चा आपका, तो इसका राइट आंसर क्या आना चाहिए आपका, सी इसका राइट आंसर आएगा, ठीक है। क्या हो जाएगा बच्चा, ठीक है, जीरो हो जाएगा। नेक्स्ट बढ़ेंगे हम लोग अगले क्वेश्चन की ओर। अगर आकर्षण शक्ति ना हो तो निम्नलिखित में से कौन सा तरल पदार्थ के लिए लागू नहीं है। यहाँ पे क्या दिया गया, if there is the no gravity, यदि क्या नहीं है बच्चा, यहाँ पे ग्रेविटी नहीं है या गुरुत्वाकर्षण नहीं है, which of the following is will be not with their fluid, ठीक है, किसी भी फ्लूइड के लिए बच्चा ये क्या होगा। Question number twenty three, question number twenty three क्या कह रहा है, अच्छा क्वेश्चन है आपका, ठीक है। क्वेश्चन नंबर 23 क्या कह रहा है बच्चा आपका, यदि कहीं पे भी आकर्षण यानी कि नहीं शक्ति ना हो तो निम्नलिखित में से तरल पदार्थ के लिए लागू नहीं होगा। कौन सा नहीं होगा, यहाँ पे क्या दिया, अपवर्ड थ्रस्ट की बात करते हैं हम लोग, अपवर्ड थ्रस्ट क्या होगा, लागू नहीं होगा। समझ रहे हो, क्वेश्चन आपका अच्छा क्वेश्चन है, डी इसका राइट आंसर आएगा। नेक्स्ट बढ़ेंगे हम लोग अगले क्वेश्चन पर, क्वेश्चन नंबर 24। क्वेश्चन नंबर 24 क्या कह रहा है, द प्रिंसिपल इन्वॉल्व बच्चा आपका, ठीक है ना, एब्जॉर्प्शन वाटर बाय बच्चा सॉइल, ठीक है, मृदा द्वारा जल के यानी कि मिट्टी के द्वारा जल के अवशोषण से संबंधित सिद्धांत है। कौन सा सिद्धांत होगा, प्रिंसिपल ऑफ द एब्जॉर्प्शन यानी अवशोषण का सिद्धांत, कैपिलरी एक्शन की बात करते हैं, कंडक्शन की बात करेंगे, या आपका क्या दिया गया, ठीक है, ये किस तरह से आपके एक, हाँ सभी लोग ध्यान दें, अच्छे क्वेश्चन है एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से आपके, तो सभी लोग वीडियो को लाइक और शेयर भी करते रहिए। जितने भी लोग यहाँ पे लाइव है सभी लोग वीडियो को लाइक और शेयर भी करते रहिए, ठीक है। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या आएगा बच्चा आपका, बी कैपिलरी एक्शन होता है, समझ लो कैपिलरी एक्शन होता है, यानी कि इस क्वेश्चन का राइट आंसर जो दिया गया था, ठीक है ना। नेक्स्ट बढ़ेंगे हम लोग अगले क्वेश्चन पर। अगला क्वेश्चन क्या आ रहा है, हर एक क्वेश्चन काफी इंपॉर्टेंट है। क्वेश्चन क्या दिया गया, यदि एक बर्तन में तैरती हुई, इस क्वेश्चन का आंसर कौन कौन दे रहा है यहाँ पे सभी बच्चे, आप लोग सभी टेक्निकल वाले बच्चे, तो आप लोगों को आंसर इसका ज़्यादा आसान हो जाएगा। क्या हो रहा है बच्चा आपका, ice floating in on the water, समझ रहे हो। यहाँ पे क्या दिया गया वैसल, यहाँ पे मैं कुछ समय बाद वो क्या जाती है, पिघल जाती है, तो वाटर लेवल is the, वहाँ पे क्या होगा, यहाँ पे क्या दिया गया बच्चा आपका, यदि एक बर्तन में तैरती हुई बर्फ पिघल जाती है तो उस बर्तन में जल का स्तर क्या होगा, ठीक है, इंक्रीज होगा, do not change. Question number 25, क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फाइव लगभग रंजीत कुमार मौर्य जी डी घटता है और कोई नो चेंज बी इस क्वेश्चन का सही आंसर क्या रहा है? डिक्रीज हाँ यहाँ पे क्या होगा बच्चा? डू नॉट चेंज कोई भी चेंज नहीं होगा। समझ लो कोई भी परिवर्तन कैसे होगा? डू नॉट चेंज बच्चा, ठीक है? यहाँ पे कोई भी चेंज नहीं होगा उसके स्तर में, ठीक है? जो पानी का जो लेवल है उसका। नमस्कार बच्चा, ठीक है, नमस्कार सभी लोग बच्चा, ठीक है, आप सभी लोगों का मैं ठीक है, यहाँ पे ध्यान सभी लोगों का स्वागत है। जो बच्चे आज का काफ़ी समय के बाद, जैसे श्यामल करके बच्चे हैं, इन्हें भी मैं लाइव काफ़ी समय के बाद देख रहा हूँ, ठीक। इस क्वेश्चन का मुश्ताक आलम जी डिक्रीज होगा, हंड्रेड परसेंट डिक्रीज होगा। नींबू का खट्टा स्वाद किसकी मौजूदगी के कारण होता है? यहाँ पे सोर्स क्या दिया गया बच्चा आपका, जो लेमन होता है इसका स्वाद खट्टा होता है, तो उसमें कौन सी एसिड प्रेजेंट होती है, कौन से अम्ल के कारण ये क्या होता है, ठीक है। यहाँ पे सही आंसर क्या आना चाहिए इसका, ए राइट आंसर आएगा सिट्रिक एसिड के कारण, यानी कि उसमें क्या होती है आपकी विटामिन सी प्रेजेंट होती है, समझ लो विटामिन सी प्रेजेंट होती है सिट्रिक एसिड, इस क्वेश्चन का राइट आंसर आएगा, ठीक है ना। नहीं, वॉल्यूम चेंज नहीं होगी, वॉल्यूम बिल्कुल भी चेंज नहीं होगी, ठीक है। अगला क्वेश्चन क्या दिया गया बच्चा आपके यहाँ पे, अत्यधिक अम्लीय मृदा को उदासीन करने के लिए प्रयोग किया जाता है। यदि किसी जो सॉइल है बच्चा उसमें क्या है आपके, ठीक है, उसे जो एसिडिक सॉइल है उसे चेंज करने के लिए, ठीक है, न्यूट्रलाइज करने के लिए किसका प्रयोग किया जाता है? अत्यधिक अम्लीय मृदा को उदासीन करने के लिए किसका प्रयोग किया जाता है, ठीक, ये भी याद रखना। हाँ बिल्कुल, ये क्वेश्चंस बच्चा मैंने बताया ना आप लोगों को, ये क्वेश्चंस एग्जाम में पूछे जाते हैं कई बार, इनके आंसर, ठीक है, जो क्वेश्चन इन क्वेश्चनों में डाउट होता है, ठीक है, इनको आप लोग जरूर स्टडी करें और बैक टू बैक हम लोग इनके बारे में ज़्यादा चीज़ ज़्यादा चीज़ें पढ़ते रहेंगे। बहुत सारी चीज़ें मैंने आप लोगों के पास छोड़ी। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी सेवन का किसका प्रयोग किया जाता है, ठीक है, यहाँ पे याद रखना बच्चा, तो उदासीन करने के लिए, अत्यधिक अम्लीय मृदा को उदासीन करने के लिए किसका प्रयोग करेंगे, तो सी आएगा आंसर आएगा बच्चा, बिना बुझा हुआ चूना और बुझा हुआ चूना दोनों का प्रयोग किया जाता है, ठीक है, तो ये याद रखना बच्चा आप लोग। कई बार बच्चा आप लोगों को आंसर यहाँ पे बी भी आंसर दिया होगा, लेकिन यहाँ पे दोनों का प्रयोग किया जाता है न्यूट्रन करने के लिए, ठीक है। नेक्स्ट बढ़ेंगे हम लोग अगले क्वेश्चंस पर। अगला question, which acid found in the ant sting, यानी कि चींटी के डंक में कौन सा अम्ल पाया जाता है, चींटी के डंक में कौन सा अम्ल पाया जाता है, ऐसा क्वेश्चन पूछा जाता है। तो यहाँ पे चींटी के डंक में क्या दिया गया, acetic acid, formic acid, ascorbic acid या सिट्रिक एसिड, कौन सी एसिड प्रेजेंट होती है? क्वेश्चंस क्या है, क्वेश्चंस देख लीजिए बच्चा आप सभी लोग।
ठीक है, तो इस क्वेश्चन नहीं देखो यहाँ पे मैंने बताया ना आप लोगों को जिस भी क्वेश्चंस में डाउट होता है उस पर जरूर स्टडी कीजिए और स्टडी करने के बाद जब स्ट्रीमिंग समाप्त हो जाती है तो उसके बारे में जरूर लिखिए बच्चा आप लोग, ठीक है। तो यहाँ पे सही आंसर क्या आना चाहिए, तो चींटी के डंक में फॉर्मिक एसिड प्रेजेंट होती है। चींटी के डंक में कौन सी एसिड, फॉर्मिक एसिड प्रेजेंट होती है। नेक्स्ट बढ़ते हैं हम लोग, यहाँ पे क्वेश्चंस क्या दिया गया, कोई भी गैसीय अगर जल में विलीन होने पर उसे, सॉरी बच्चे यहाँ पे क्या दिया गया, कौन सी गैस जल में विलीन होने पर उसे क्या बना देती है, एसिटिक बना देती है, अम्लीय बना देती है। गैस डिसॉल्व विद बच्चा आपका water that make is the acidic, यानी उसे क्या बना देगी, अम्लीय बना देगी। अच्छा क्वेश्चन है बच्चा आपका एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से, ठीक है। यहाँ पे क्या दिया गया, ठीक है, यहाँ पे राइट आंसर क्या आएगा आपका, तो carbon dioxide, are carbon dioxide, ठीक है, ठीक, यहाँ पे बी इसका राइट आंसर आएगा। कार्बन डाइऑक्साइड अगर किसी यहाँ पे क्या जल में घुल जाती है तो उसे एसिडिक बना देती है, ठीक है। नेक्स्ट बढ़ते हैं हम लोग अगले क्वेश्चन की ओर। अच्छा क्वेश्चन आ गया, हमेशा से आप लोगों ने सुना है बेकिंग सोडा। बेकिंग सोडा का पहले तो आप लोग क्या बताएंगे, केमिकल नेम बताएंगे। Baking soda, what is the chemical formula of baking soda. Baking soda का यहाँ पे डायरेक्ट आप लोगों को नाम ना देते हुए, साइंटिफिक नाम ना देते हुए क्या दे दिया आपको, फॉर्मूला दे दिया। अब आपको बेकिंग सोडा का फॉर्मूला बताना है, ठीक है। जल्दी से आंसर दीजिए आप सभी लोग। बेकिंग सोडा यहाँ पे दिया गया आपका, क्वेश्चन नंबर थर्टी का राइट आंसर क्या आएगा, समझो इसका राइट आंसर क्या आएगा बच्चा आपका क्वेश्चन। हाँ बहुत बढ़िया, यहाँ पे आंसर दिया है N two, N A two यानी सी ओ थ्री, यानी कि क्या होगा बच्चा, सोडियम बाइकार्बोनेट। इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या आना चाहिए बच्चा आपका, तो सोडियम बाइकार्बोनेट, ठीक है। बेकिंग सोडा क्या होता है, सोडियम बाइकार्बोनेट। इस तरह से भी क्वेश्चन पूछता है एग्जामिनर, ये भी याद होना, ठीक है ना। हाँ अगला क्वेश्चन की ओर बढ़ेंगे हम लोग। अगला क्वेश्चन क्या है, अगला क्वेश्चन ये रहा, ब्लड ग्रुप की खोज किसके द्वारा की गई थी। Question number thirty one, blood group की खोज किसके द्वारा की गई थी, ठीक है। क्वेश्चन ये आपका, रक्त समूह की खोज किसके द्वारा की गई थी, अलेक्जेंडर फ्लेमिंग के द्वारा या विलियम हार्वे के द्वारा की गई थी, या बच्चे यहाँ पे लैंडस्टेनर के द्वारा की गई थी, या पोवेल के द्वारा की गई थी, ठीक है। तो यहाँ पे बच्चा अलेक्जेंडर फ्लेमिंग के द्वारा क्या की गई थी वो मैं आप लोगों को बता देता हूं। उनके द्वारा क्या किया गया था बच्चा, फर्स्ट एंटीबायोटिक की खोज की गई थी, ठीक है। विलियम हार्वे के द्वारा क्या किया गया था, तो रक्त ब्लड सर्कुलेशन की बात करते हैं हम लोग। और लैंडस्टेनर के द्वारा क्या की गई थी, तो यहाँ पे याद रखना बच्चा, लैंडस्टेनर के द्वारा रक्त समूह की यानी कि ब्लड ग्रुप की खोज की गई थी। लैंडस्टेनर इस क्वेश्चन का राइट आंसर आएगा। अगर आप लोगों से पूछा जाता है ब्लड सर्कुलेशन की बात करेंगे तो वहां पर विलियम हार्वे का नाम आएगा। विलियम हार्वे का नाम कहाँ पे आएगा बच्चा, तो वो आएगा आपका कहाँ पे, ठीक है, नेक्स्ट चलेंगे हम लोग अगले क्वेश्चंस की ओर। अगला क्वेश्चन ये रहा आपके स्क्रीन के सामने, द आउटर, यहाँ पे क्या दिया गया बच्चा, आंख के बाहरी सफेद हिस्सों में जो आंतरिक संरचना की रक्षा करता है वह है द आउटर बच्चा, ठीक है, white part of the eye that बच्चा protect the inner structure in, ये कौन सा होता है, ठीक है, अच्छा क्वेश्चन है, ठीक है, इस क्वेश्चन का सही आंसर क्या आएगा, तो यहाँ पे सही आंसर क्या आना चाहिए इसका, तो इसे क्या कहा जाता है, स्केलरा कहा जाता है। ये क्या करता है बच्चा, ठीक है, जो व्हाइट पार्ट होता है बच्चा, इसे क्या कहा, आंख के बाहरी सफेद हिस्से में जो आंतरिक संरचना की रक्षा करता है वह क्या होता है बच्चा आपका, तो ये होता है आपका स्केलरा, ठीक है। बायो के अंदर आप लोगों ने पढ़ा भी होगा और वैसे बताया भी था मैंने। Which of the following largest part of the human brain, मानव मस्तिष्क में सबसे बड़ा भाग कौन होता है, मानव मस्तिष्क में सबसे बड़ा भाग कौन सा होता है, क्वेश्चन यहाँ पे दिया गया नहीं। आइरिस की बात करें, यहाँ पे जो बच्चे ने आइरिस आंसर दिया है ये क्या करता है, प्रकाश को, आइरिस का मतलब क्या होता है बच्चा, आइरिस प्रकाश को कंट्रोल करता है, लाइट को कंट्रोल करता है। हमारे आंख में जो डायरेक्ट जो लाइट पड़ती है कम या ज़्यादा उसे समझ लो, तो वो हाँ वो आप आइरिस करेगा। आइरिस का आंसर वो दूसरा है बच्चा, ठीक है, वो क्वेश्चन बनता है आपका, ये प्रकाश को कौन कंट्रोल करता है, ठीक है। नहीं, इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या आएगा बच्चा, इसका सेरिब्रम। इस क्वेश्चन का सही आंसर आएगा, हमारे मस्तिष्क में सबसे बड़ा जो हिस्सा होता है उसे क्या कहा जाता है, सेरिब्रम कहा जाता है, ठीक। नेक्स्ट बढ़ेंगे हम लोग अगले क्वेश्चन पर। क्वेश्चन क्या दिया गया, निम्नलिखित में से कौन सा विटामिन जो जल में घुलनशील है, तो जल में वाटर में जो घुलनशील है आपके वो विटामिन कौन से, बी और सी, विटामिन बी और सी जो पानी में घुलनशील होते हैं। तो यहाँ पे राइट आंसर क्या आना चाहिए इसका, बी इस क्वेश्चन का राइट आंसर आएगा। क्वेश्चन नंबर थर्टी फोर। अब चलते हैं हम लोग थर्टी फाइव की ओर। थर्टी फाइव और भी आसान क्वेश्चन हो गया आपका। यहाँ पे क्या दिया गया, दूध में बच्चा बहुत अल्प मात्रा में होता है, यानी पाया ही नहीं जाता। इनमें से क्या दिया गया आपका, बिल्कुल poor source of the which of the following, जो मिल्क होता है बच्चा उसमें क्या होता है, नहीं पाया जाता। Vitamin C, calcium, protein, carbohydrate, तो विटामिन सी नहीं पाया जाता है, विटामिन सी नहीं पाया जाता है, ठीक है। अगर मैं आप लोगों को कहूँ कि अगर दही की बात करूँ मैं, समझ, अगर दही की बात करेंगे तो दही तो खट्टी होती है, तो दही में क्या प्रेजेंट होता है, हम लोग कहते हैं कि जो खट्टी चीज़ें होती है उसमें क्या होती है बच्चा आपका, ठीक है, एसिड प्रेजेंट होती है, ठीक है, तो सिट्रिक एसिड वहाँ प्रेजेंट होती है क्या, इसके बारे में थोड़ा स्टडी करना बच्चा एग्जाम में। वैसे लोक सेवा आयोग के अंदर तो पूछा गया है क्वेश्चंस, लेकिन आप लोगों को ध्यान देना कि दही में तो लैक्टिक एसिड तो प्रेजेंट होती है, मतलब मैं सिट्रिक एसिड की बात कर रहा हूँ, ठीक है। नेक्स्ट बनेंगे हम लोग deficiency of the which vitamin cause the night blindness. यहाँ पे क्या दिया गया, किस विटामिन की कमी के कारण रतौंधी नामक रोग होता है, विटामिन के के कारण, vitamin C, vitamin B one या विटामिन ए, किस विटामिन के कारण रतौंधी नामक रोग होता है, ठीक है। तो साथ ही साथ साइंटिफिक नेम भी भेजोगे।
साथ ही हाँ वहाँ पे लैक्टिक एसिड होता है, श्यामल करके बच्चा है यहाँ पे, इन्होंने आंसर भेजा है, लैक्टिक एसिड प्रेजेंट होती है, ठीक है। क्वेश्चंस क्या दिया गया, डेफिशिएंसी ऑफ the किस विटामिन की कमी से होता है, तो रतौंधी बच्चा किसकी कमी से होता है, विटामिन ए की कमी से होता है, लेकिन ऑप्शन डी दिया गया यहाँ पे, ये भी याद रखना कभी कभार, समझ रहे हो। सतीश कुमार जी के उसमें क्वेश्चंस नहीं दिख रहे हैं, सभी लोगों को क्वेश्चंस विजिबल नहीं है क्या? क्वेश्चंस क्या दिया गया आपका, which virus caused chicken pox, किस वायरस के कारण चेचक रोग होता है। तो ये क्वेश्चंस मैंने पहले ही बताया होगा आप लोगों को, किस वायरस के कारण चिकन फॉक्स जो डिजीज होती है किसके कारण होती है, ठीक है। तो ये पहले भी मैंने आप लोगों को ये क्वेश्चंस बताए हुए, जो चिकन, चिकन फॉक्स बच्चा जो डिजीज होती है ये किसके कारण होती है, ठीक है। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या आना चाहिए, तो इसका राइट आंसर क्या आएगा बच्चा आपका, ठीक, तो इसका राइट आंसर क्या आएगा बच्चा आपका, वेरोला वायरस की बात करी थी मैंने, वी जो, जो आपका, ठीक है ना, वेरियोला वायरस होता है, यानी कि डी, क्वेश्चन नंबर 37 का डी राइट आंसर आएगा, ठीक है। हाँ जोस्टर वायरस तो होता है लेकिन हार्पीज जोस्टर नहीं होगा, वेरियोला जोस्टर वायरस होता है, डी आएगा, रेबीज नहीं होगा बच्चा, रेबीज नहीं होगा, समझ लो। वेरियोला बच्चा आपका जोस्टर वायरस होता है, लास्ट टाइम भी बताया था मैंने आप लोगों को इस क्वेश्चन के बारे में कि किसके कारण होता है, समझ लो। मैंने पहले ही बताया था बच्चा आप लोगों को, वर्सिसिला जो आपका, ठीक है, इससे पहले वेरोला भी कहा जाता है इससे, ठीक है। वी जेड एफ वी के बारे में बताया था मैंने लास्ट टाइम पे बताया आप लोगों के क्वेश्चन के बारे में कि ये किसके कारण होता है, समझ। पिछले लेक्चर में बताया होगा मैंने आप लोगों को इस तरह से बच्चा आपका वेरिसिला, ठीक है, वेरिसिला करके बताया था, वेरिसिला जोस्टर वायरस के कारण ये रोग होता है, ये डिजीज किसके कारण होती है, ठीक। नेक्स्ट बढ़ेंगे हम लोग अगले क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन क्या रहेगा, क्वेश्चन ये रहा बच्चा आपका, hay fever is the sign which of the following. यहाँ पे क्या दिया गया, एक हे फीवर नामक निम्नलिखित में से किसका एक संकेत है, वृद्धावस्था का, कुपोषण का, या एलर्जी का, या क्या होता है आपका अत्यधिक कार्य करने का, ओवर हार्ड वर्क का। समझ लो हे करके जो डिजीज होती है ये किसको इंडिकेट करती है, ठीक है, ऐसा कहा गया आपका, ठीक। अच्छा क्वेश्चन है बच्चे यहाँ पे क्वेश्चन, ठीक है ना, हे फीवर की बात करते हैं हम लोग, तो हे फीवर किसका इंडिकेशन है, ठीक है। क्वेश्चन नंबर, हाँ आंसर देते रहिए क्वेश्चन नंबर 38 का किसी बच्चे ने।
ठीक है, तो ये किसका होता है बच्चा, ये याद रखना बच्चा, ये किसका एलर्जी होती है, ठीक है। सिम्टम्स इंक्लूड बच्चे यहाँ पे, यहाँ पे स्नेजिंग करेंगे हम लोग बच्चा, नोज, ठीक है। तो ये किसका होता, किसके कारण होता है बच्चा ये, तो ये किसका, एलर्जी का, ठीक है। सी इसका राइट आंसर आएगा। नेक्स्ट बढ़ेंगे, मायोपिया, मायोपिया की बात करेंगे हम लोग। मायोपिया में क्या होता है बच्चा, आंखों का एक दोष है जिसे क्या कहा जाता है। Myopia is the defect is the eyes also known as, ये जाना जाता है, समझ लो। हाँ, अच्छा क्वेश्चन है एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से। आज सारे बच्चे गायब क्यों हो गए, एक बार आप सभी लोग वीडियो को शेयर कीजिए। आज बच्चे गायब क्यों हो गए, नोटिफिकेशन नहीं मिल पा रहा आप लोगों को, तो मैंने टाइम की बात करी थी ना कि टाइम आप लोगों को, ठीक है। मायोपिया बच्चे किस तरह का, ठीक है, यहाँ पे मैंने आप लोगों को बताया था जो, ठीक है, इसमें क्या होती है कि दूर की वस्तुएं नहीं दिखाई देती, यानी कि समझ लो मायोपिया जो डिजीज होती है बच्चा, ठीक है, नियर, ठीक है, तो इसे क्या बोलते हैं बच्चा आपका, बी इसका राइट आंसर आएगा। इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या आना चाहिए आपका, बी राइट आंसर आएगा, ठीक है। अच्छा क्वेश्चन है एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से। नेक्स्ट बढ़ेंगे हम लोग अगले क्वेश्चन की ओर। Lichen is the association between which of the two, lichen किन दो के बीच की एक कड़ी है, लाइकन, ठीक है, किस किन दो के बीच की एक कड़ी है, ऐसा भी क्वेश्चन क्वेश्चन पूछा जाए आपसे तो इस क्वेश्चन का सही आंसर आएगा बच्चा। तो ये किसके बीच में, एल्गी यानी कि शैवाल और कवक के बीच की कड़ी है। और याद रखना लाइकेन जहां पे प्रेजेंट होगा वहां पे एयर पॉल्यूशन क्या होता है, जीरो होता है। लाइकेन अच्छा संकेतक होता है बच्चा, वहां पे एयर पॉल्यूशन क्या होगा, जीरो होगा, ठीक है ना। प्रत्युष आनंद जी आपको भी नोटिफिकेशन नहीं मिला, देखो नोटिफिकेशन का इंतजार बिल्कुल ना करिए आप लोग। मैंने बताया आप लोग को डेली आपकी क्लास नौ बजे स्टार्ट होती, तो आप लोग नौ बजे जरूर चेक कीजिए engineering academy के यूट्यूब चैनल पर कि आप लोगों की नॉन टेक की क्लास चल रही है या नहीं चल रही, ठीक है। तो आप लोगों को नोटिफिकेशन का बिल्कुल इंतजार नहीं करना है, समझ लो। नेक्स्ट बढ़ेंगे हम लोग क्वेश्चन नंबर 41 की ओर। क्वेश्चन नंबर 41 क्या दे रहा है, which one of the following बच्चे यहाँ पे क्या दिया गया, बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। निम्नलिखित में से कौन सा एक कीटहारी वनस्पति होता है, ये नाइट्रोजन के लिए क्या करती है, समझ लो, ये नाइट्रोजन को प्राप्त करने के लिए कीटों का भक्षण करते हैं, समझ लो। इनमें नाइट्रोजन फिक्सेशन क्या होता, किस कारण होता है बच्चा, नाइट्रोजन के लिए, ठीक। तो यहाँ पे मैंने शायद आप लोगों को पहले ही बताया था यूट्रिकुलेरा, ठीक है। इस क्वेश्चन जो 41 है इसका राइट आंसर क्या आएगा बच्चा आपका, ठीक, इसका ए राइट आंसर आएगा। नेक्स्ट पढ़ेंगे हम लोग हेलोफाइटा वो पौधे होते हैं जो उगते हैं कहाँ पर, समझ लो। हेलोफाइट्स हम लोग उन प्लांट को कहते हैं जो उगते हैं कहाँ पे, फ्रेश वाटर में, कोल्ड वाटर में, ठंडे पानी में, या पाउंड्स यानी तालाब में, या सॉल्ट वाटर में। समझ रहे हो? लास्ट टाइम पे बताया मैंने आप लोगों को, जहां पर मरुस्थल होगा, डेजर्ट होगा, वहां पे क्या होगा आपका? जेरोफाइट्स होंगे, ठीक है, चट्टानी भूमि पे वहां पे, ठीक है। तो यहाँ पे राइट आंसर क्या आना चाहिए इसका? सॉल्ट वाटर में, जहाँ पे नमकीन पानी, खारा पानी होगा, तो वहां पे कौन सा, कौन से प्लांट उगते हैं? हेलोफाइट। डी इसका राइट आंसर आएगा जो क्वेश्चन दिया गया आपका। फ्रेश वाटर नहीं आएगा बच्चा। क्वेश्चन नंबर 42 का राइट आंसर क्या आएगा? डी इसका राइट आंसर आएगा, ठीक है। हाँ, नेक्स्ट बढ़ेंगे हम लोग अगले क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन क्या दिया गया? जाइलम जो हेल्प करता है transportation of the which of the following. याद रखना बच्चा आप लोगों को बायो के अंदर जब मैंने पढ़ाया था, और बायो जेडबीसी ग्रुप भी है मेरा, ठीक है, तो याद रखें बायो के अंदर मैंने आप लोगों को क्या बताया था बच्चा कि जो टिश्यूज होते हैं आपके, ठीक है, टिश्यूज की क्या बात करी थी, जैसे पैरेन्काइमा, कॉलेनकाइमा, इनके बारे में बात करी थी मैंने कि ये क्या होते हैं, सिंपल टिश्यू होते हैं। लेकिन कुछ क्या होते हैं आपके कॉम्प्लेक्स टिश्यू होते हैं जिन्हें जटिल ऊतक कहते हैं, उसमें जाइलम और फ्लोएम सबसे बड़ा एग्जाम्पल आता है। समझ रहे हो, जब प्लांट आप लोग पढ़ते हैं, ठीक है, प्लांट टिश्यू पढ़ते हैं, प्लांट टिश्यू के अंदर जाइलम और फ्लोएम के बारे में जरूर पढ़िए, और मैंने आप लोगों को पहले भी कई बार बताया, ठीक है। तो जाइलम और फ्लोएम की हम लोग बात करेंगे तो ये किसके काम आता है बच्चा? तो पानी को सप्लाई करता है, समझ लो। इसका काम क्या होगा बच्चा आपका? पानी को सप्लाई करने का। यहाँ पे ऑप्शन डी जो दिया गया है, ठीक है, यदि अगर डी की जगह वहाँ पे फूड की जगह पे मिनरल्स होता तो जरूर आता आपका, तब आपका आंसर आएगा, ठीक है। लेकिन फ्लोएम, तो ये जाइलम की बात करेंगे, जाइलम क्या करता है? वाटर को सप्लाई करता है। और याद रखना जाइलम और फ्लोएम कॉम्प्लेक्स क्या होते हैं? टिश्यू होते हैं, जटिल ऊतक होते हैं, ठीक है। नेक्स्ट बढ़ेंगे हम लोग अगले क्वेश्चन की ओर। केले की मतलब यहाँ पे क्या दिया गया बच्चा आपका? बनाना फ्रिकल। ये आप लोगों को थोड़ा दिख नहीं रहा होगा, यहाँ पे क्या दिया गया बच्चा? अच्छा क्वेश्चन है, बनाना फ्रिकल्स की बात की गई, ये प्लांट डिजीज है, तो ये समझ लो इस it is the caused by a, केले में झाई पौधे में एक बीमारी होती है, ठीक है, पौधे की एक बीमारी है, यह एक किसका कारण होता है? तो ये कारण होता है किसका? फंगस के कारण होता है। अच्छा क्वेश्चन है बिल्कुल, बनाना फ्रेकल, समझ रहे हो, आपसे पूछा जाएगा फ्रेकल नामक जो प्लांट डिजीज होती है ये किसमें होती है, ठीक है, तो ये किसमें होती है बच्चा आपका? तो ये पाई जाती है किसमें? केले में पाई जाती है। और किस कारण होती है? कवक के कारण, यानी जो ब्लैक स्पॉट पड़ जाते हैं केले में बच्चे क्या होते हैं, जो ब्लैक स्पॉट पड़ जाते हैं, ठीक है, तो वो किस कारण होते हैं? फंगस के कारण। रेड रूट की बात की गई यहाँ पे, red root is the disease cause to which of the following plant. समझ बच्चा आपका, रेड रूट की बात करेंगे हम लोग, ठीक है ना, रेड रूट जो बीमारी निम्नलिखित में से किस पौधे में होती है। अब ये गूगल ट्रांसलेटर बच्चा इंग्लिश कुछ हिंदी कुछ अच्छी वाली ट्रांसलेट कर लेता है, तो हिंदी की तरफ आप लोग बिल्कुल ध्यान नहीं देंगे, समझ रहे हो। हमेशा से एग्जाम में भी हाँ, टीका रोग मूंगफली में होता है, बिल्कुल। अग्नि निंजा रोग आपका एप्पल में, सेबों में पाया जाता है। तो उसी तरह से रेड रूट जो आपका रोग होता है, रोट लिखा है यहाँ पे, रूट भी नहीं है, रेड रूट करा गया, ठीक है। तो ये किसमें होता है? गन्ने में। बहुत बढ़िया, शुगर केन गन्ने में एक रोग होता है, ठीक। हाँ, नेक्स्ट बढ़ेंगे हम लोग इस क्वेश्चन के क्वेश्चन नंबर 45 की ओर। 45 क्वेश्चन क्या दिया गया? अच्छा क्वेश्चन है आपका, क्वेश्चन क्या दिया गया? सिम्बायोटिक कीटाणु जो कि वातावरणीय नाइट्रोजन को स्थिरीकरण के लिए उत्तरदायी होते हैं, ये किसमें पाए जाते हैं? बिल्कुल आसान सा क्वेश्चन था। Symbiotic bacteria responsible for the fixation of, यहाँ पे क्या दिया गया बच्चा आपका, नाइट्रोजन फिक्सेशन के लिए ये किसमें प्रेजेंट होते हैं? क्वेश्चन नंबर 46 का सही आंसर क्या आएगा? तो ये पाए जाते हैं किसमें? मटर में प्रेजेंट होते हैं। समझ रहे हो, जहां भी दलहनी फसलें होगी वहां ये प्रेजेंट होते हैं। याद रखना, जहां भी दलहनी फसलें होती है वहां पे नाइट्रोजन सबसे ज्यादा मात्रा में होता है। नाइट्रोजन वहां पे क्या होता है? सबसे ज्यादा मात्रा में प्रेजेंट होता है, ठीक है। यहाँ पे काफी सारे बच्चों को मैं नया देख रहा हूँ, ठीक है। अच्छा, यहाँ पे कितने बच्चे ऐसे हैं जो टेक्निकल स्ट्रीमिंग से नहीं है, जो किसी ब्रांच से नहीं, जिनका मैकेनिकल, इलेक्ट्रिकल या सिविल ब्रांच या इलेक्ट्रॉनिक्स ब्रांच किसी से संबंध नहीं है, ठीक है। ऐसा भी कोई बच्चा है? सभी बच्चे यहाँ पे तो लगभग लगभग 99% तो बच्चे इलेक्ट्रिकल के हैं, ठीक है। 99% बच्चे इलेक्ट्रिकल के ही होते हैं, ठीक है। नेक्स्ट बढ़ेंगे हम लोग अगले क्वेश्चंस पर। अगला क्वेश्चन बचा, ठीक है। अगला क्वेश्चन क्या आ रहा है यहाँ पे? क्वेश्चन नंबर 47। क्वेश्चन नंबर 47 क्या दिया गया? वह टेलीकम्युनिकेशन आपका नेटवर्क या कंप्यूटर नेटवर्क जो एक बड़े भौगोलिक दूरी में फैला हुआ है, क्या कहलाता है? क्वेश्चंस क्या दिया गया? सभी लोग टेक्निकल से हैं, सभी लोग यहाँ पे श्यामल बच्चा, हाँ इस आपको देखा, हम उनको देखा बच्चा श्यामल करके जो बच्चे हैं ये इलेक्ट्रॉनिक्स हैं, और कोई बच्चा? बाकी सब लोग टेक्निकल से हैं, सभी लोग टेक्निकल से हैं। नेक्स्ट इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या आएगा बच्चा आपका? उसे क्या बोलते हैं? Wild area network, wild area network कहा जाता है, ठीक है। नेक्स्ट अगला क्वेश्चन, एएसपी का नाम आप लोगों ने कंप्यूटर लैंग्वेज में सुना होगा, ठीक है। समझ लो कंप्यूटर लैंग्वेज में बच्चा अक्सर आप लोगों ने एएसपी नाम सुना है, तो ये किस इसका फुल फॉर्म क्या होगा, ठीक है ना। यहाँ पे क्वेश्चन क्या दिया गया बच्चा आपका, ASP is the computer science stand for, computer में क्या होता है ये आपका अच्छा क्वेश्चन है। एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या आएगा, जो आपके सामने दिया गया उस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या आएगा, ठीक है ना। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर ठीक है, अगला क्वेश्चन की ओर बढ़ेंगे हम लोग। अगला क्वेश्चन क्या दिया गया, DNS is the networking term that भी, डीएनएस की बात करेंगे, डीएनएस बच्चा आपका नेटवर्किंग शब्द में जिसका संदर्भ क्या होता है, डोमेन नेम सिस्टम हो गया आपका, डिजिटल नेटवर्क सर्विस हो गया, डेटा नंबरिंग सीक्वेंस हो गया आपका, या डेटा नंबर सिस्टम हो गया। डीएनएस का सही आंसर क्या आएगा? ठीक है, तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या आएगा आपका, डोमेन नेम सिस्टम हो गया। ठीक है, डोमेन नेम सिस्टम होता है, यानी इस क्वेश्चन का क्वेश्चन नंबर 49 का राइट आंसर था ए। तो यहाँ पे हम लोग लगभग 50 क्वेश्चंस कंप्लीट करने वाले। अब देखते हैं ये क्वेश्चंस का सही आंसर कौन दे रहा है उस बच्चे के। ठीक है, question number 50, what is the full form is the JPG. यहाँ पे क्या दिया गया, जेपीजी। जेपीजी का आप लोगों ने देखा होगा अलग-अलग जो फॉर्मेट होता है, जैसे हम लोग फोटो की बात करेंगे पीएनजी फॉर्मेट में होती है, जेपीजी फॉर्मेट में होती है। तो जेपीजी फॉर्मेट जो होता है आपका, ये इसकी फुल फॉर्म क्या होगी, याद रखें एक एक क्वेश्चन आपके एग्जाम में पूछे गए। क्वेश्चन नंबर 50 का राइट आंसर क्या आएगा जो आपके स्क्रीन के सामने दिया गया है। ठीक है, इसका सही आंसर क्या आना चाहिए, क्वेश्चन नंबर 50 का सही आंसर क्या आएगा आपका, जॉइंट फोटोग्राफी एक्सपर्ट ग्रुप। हाँ, यहाँ पे आंसर के साथ देखो क्वेश्चन नंबर के साथ मेंशन कीजिए। क्वेश्चन नंबर 50 का B, joint protocol expert graphic. यहाँ पे इलेक्ट्रॉनिक्स वाले जो बच्चे हैं वो ज़्यादा जेपीजी के बारे में शायद पढ़ते हैं, ठीक है, एक्सटेंशन के बारे में पढ़ा होगा बच्चों ने। तो इसका राइट आंसर क्या आना चाहिए, ए। बहुत बढ़िया, सुजीत शर्मा जी भी अभी आ रहे हैं, 50 का नहीं पता, ठीक है। तो इसका राइट आंसर क्या आएगा आपका, ए। इसका राइट आंसर आएगा बच्चा joint photographic expert group. What is the full form, JPEG का फुल फॉर्म यही होता है, ठीक है। तो इसका राइट आंसर क्या है आपका, तो ए इसका राइट आंसर था जो आपके सामने दिया गया था, उस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या था बच्चा, ए। नेक्स्ट चलते हैं हम लोग, अब आपका कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस हम लोगों ने यहाँ पे पढ़े, ठीक है, बहुत सारे इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस हम लोग यहाँ पे पढ़ चुके हैं। अब रिवीजन सेक्शन की ओर पहले भी हम लोग इसके बारे में पढ़ चुके हैं। अर्बोरियल एटेलिस, ठीक है ना, अर्बोरियल बच्चा आपका एटेलस किसका वैज्ञानिक नाम होता है। सिर्फ मैं यहाँ पे क्वेश्चन शायद विजिबल नहीं होंगे आपको, लेकिन वैसे अर्बोरियल यहाँ पे क्या दिया गया बच्चा, एटेलिस किसका वैज्ञानिक नाम होता है, गोरैया का होता है यहाँ पे, यानी स्पैरो, स्क्वेरल हो गया, लिजर्ड हो गया या स्पाइडर मंकी, किसका सही, इसका सही आंसर क्या आएगा, तो इसका राइट आंसर आएगा आपका डी, जो क्या होता है बच्चा, स्पाइडर मंकी है, ठीक है। अगला क्वेश्चन क्या दिया गया, स्पाइडर मंकी जो स्पाइडर होता, सॉरी बच्चा, spider belong to which phylum, मकड़ी किस प्रजाति के अंदर आएगी, एनिलिडा दिया गया आपका, मोलस्का दिया गया, नीडा दिया गया या आर्थ्रोपोडा। इस क्वेश्चन का अच्छा विजुअल है, ओके बच्चा ठीक है ना, विजुअल है तो अच्छी बात है। ये क्वेश्चंस बच्चा देखो मैं आप लोगों को बताना चाहूँगा, ये सारी चीज़ें तभी समझ में आएगी हम लोग जब जनरल साइंस को अपने एंड से पढ़ें। आज बच्चों का स्टैंड कम क्यों है, उसकी वजह भी यही है क्योंकि जनरल साइंस को बच्चे बहुत कम पढ़ते हैं, ठीक है। और रिवीजन तो हाँ यही तो स्ट्रगल है। देखो यहाँ पे सुजीत शर्मा बच्चा कह रहा है खाना बनाते बनाते रिप्लाई कर रहे हैं, ठीक है, तो यही तो स्ट्रगल है, समझ रहे हो। ये समय बच्चा लौट के नहीं आएगा, इसे अच्छे से एंजॉय करिए। तो याद रखें बच्चा स्पाइडर जो, ठीक है, तो यहाँ पे क्या दिया गया आपका, तो कौन से से बिलोंग करता है। क्वेश्चन नंबर 52 का सही आंसर क्या आएगा, तो डी इसका राइट आंसर आएगा। किसमें आता है ये, ठीक है, आर्थ्रोपोडा में आता है, ठीक है, आर्थ्रोपोडा में आता है। नेक्स्ट बढ़ेंगे हम लोग, संवेग परिवर्तन की दर क्या कहलाती है, rate of the change momentum की बात करेंगे हम लोग। संवेग परिवर्तन की दर क्या कहलाती है, तो ये कहलाती है आपका बल, यानी कि फोर्स की यहाँ पे क्या कहेंगे हम लोग, बल कहेंगे, ठीक है। किस वैज्ञानिक ने प्रकाश तरंग का सिद्धांत को प्रस्तावित किया था? जो थ्योरी दी गई थी बच्चा, क्या आपका, आपका समझ लो वेब थ्योरी, जो वेब थ्योरी दी गई थी ये किसके द्वारा दी गई थी? अच्छा क्वेश्चन है आपका, ठीक है, एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से, ठीक है, हाँ। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या आएगा बच्चा आपका, ए, यानी कि क्रिश्चियन, यहाँ पे क्या दिया गया, क्रिश्चियन हाइगेंस की आपका राइट आंसर आएगा, ठीक है। नेक्स्ट चलेंगे हम लोग क्वेश्चन नंबर 55 की ओर। What is the SI unit of torque, बल आघूर्ण की एसआई इकाई क्या होती है? बल आघूर्ण की एसआई यूनिट क्या होती है? समझ रहे हो, इस क्वेश्चन का सही आंसर क्या आना चाहिए, तो बल आघूर्ण की जो एसआई यूनिट होती है वो क्या होती है, न्यूटन मीटर होती है। समझ जो टॉर्क जो होता है बच्चा आपका मैग्नेटिव फोर्स की बात करेंगे हम लोग, जो मैग्नीट्यूड ऑफ the force की बात करेंगे, ठीक है। और यहाँ पे क्या है आपका, ठीक, तो जो टॉर्क आपका डेफिनेशन ऑफ द टॉर्क की बात करेंगे हम लोग, ठीक है। ये क्या डायरेक्शन ऑफ द, ठीक है, एसआई यूनिट क्या होती है बच्चा, न्यूटन पर मीटर होता है, ठीक है, न्यूटन मीटर होता है इसका। नेक्स्ट बढ़ेंगे हम लोग यहाँ पे, जैसे वेक्टर एन, ये आपका क्या होता है, स्केलर की बात करते हैं। ये क्या है आपकी फिजिकल क्वांटिटी, ये भौतिक राशियां होती है जो यहाँ पे, ये क्या होता है आपका, ठीक है, स्केलर और वेक्टर की बात करेंगे हम लोग। एक में क्या होता है आपका सिर्फ और सिर्फ मैग्नीट्यूड चाहिए होता है और दूसरे में मैग्नीट्यूड के साथ साथ डायरेक्शन भी चाहिए होता है, ठीक है। तो कुछ एग्जाम्पल भी यहाँ पे, जैसे डिस्टेंस हो गया, स्पीड हो गया, स्केलर में कौन कौन से आएंगे, डिस्टेंस हो गया आपका स्केलर क्वांटिटी और वेक्टर क्वांटिटी, ठीक है। वेक्टर क्वांटिटी को पढ़िए आप लोग, जैसे डिस्प्लेसमेंट की बात करेंगे हम लोग, वेलोसिटी की बात करेंगे, एक्सलेंस की बात करेंगे, फोर्स की बात करेंगे, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें भी आप लोगों को याद होनी चाहिए। यहाँ पे थोड़ा से इनको जूम कर लेता हूँ मैं, अब दिख रहा होगा आपको लोग, क्लियर दिख रहा होगा, यहाँ पे चीज़ें आप लोगों को अच्छे से दिख रही होगी, ठीक है, समझ रहे हो। अच्छे क्वेश्चन से आपके, जैसे कि आपका डिस्टेंस की बात करते हैं हम लोग, समझ रहे हो, अगर हम लोग डिस्टेंस की बात करेंगे तो डिस्टेंस क्या है आपका, जैसे स्पीड हो गया, टाइम हो गया बच्चा, ठीक है। यहाँ पे अगर हम लोग मास की बात करेंगे तो मास भी किस में आता है, ठीक। तो ये आपके कौन-कौन से क्वांटिटी ऐसा भी पूछा जाए, ठीक है। नेक्स्ट बढ़ेंगे हम लोग अगला क्वेश्चन की ओर। ह्यूमन बींग्स होती, मानव जाति के सुनने की सीमा कितनी होती है, तो कितनी होती है, ये होती है बच्चा कितना, 20 से लेकर 20,000 हर्ट्ज तक हम लोग क्या कर सकते हैं, सुन सकते हैं, ठीक है। तो ये भी याद रखें आप सभी लोग। नेक्स्ट बढ़ेंगे हम लोग अगले क्वेश्चंस पर।
महिलाओं की जो आवाज़ होती है वो क्या होती है? तीखी होती है। उसका कारण क्या होता है? अब यहाँ पे अच्छा क्वेश्चन है आपका एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से, ठीक है। हाँ, ये क्वेश्चन क्या दिया गया आपका, वुमेन्स जो आपका, ठीक है ना, यहाँ पे क्या होती है, वॉइस क्या होती है उनकी तीखी होती है, उसका कारण उच्च आवृत्ति, हाई फ्रीक्वेंसी, लो फ्रीक्वेंसी होती है, या क्या होता है बच्चे, इसका मुख्य कारण क्या होता है, हाई फ्रीक्वेंसी, उच्च आवृत्ति के कारण ऐसा होता है, उच्च आवृत्ति के कारण ऐसा होता है, ठीक है। अब जो बच्चे अभी अभी आ रहे हैं चैनल पे, क्या उन्हें नोटिफिकेशन नहीं मिला था क्या? अगर नोटिफिकेशन नहीं मिला था तो आप लोगों को मैंने डेली कहा है बच्चा, रात में 9 बजे आप लोगों की क्लास चलती है। एग्जाम 2020 आपके सभी एग्जामों के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है, ठीक है। न्यूटन का पहला नियम किससे संबंधित है? न्यूटन फर्स्ट लॉ किससे संबंधित है या उसे हम लोग किस नाम से जानते हैं? Newton first law is the also known as किस नाम से? आघूर्ण का नियम। लॉ ऑफ द मोमेंटम की बात करेंगे, लॉ ऑफ द फ्रैक्शन की बात करेंगे हम लोग, ठीक है ना। लॉ ऑफ, आपका क्या दिया गया, लॉ ऑफ इंटीरियर की बात करेंगे, जड़त्व का नियम, या लॉ ऑफ मोशन की बात करेंगे। तो यहाँ पे सही आंसर आएगा, उसे जड़त्व का नियम भी कहा जाता है। इसे क्या कहा जाता है? जड़त्व का नियम भी कहा जाता है, ठीक है। नेक्स्ट चलते हैं यहाँ पे, जैसे आपके न्यूटन्स जो लॉ, आपके मोशंस लॉ, ठीक है। फर्स्ट लॉ में क्या कहता है आपका, तो जब तक हम लोग किसी वस्तु पे अगर यहाँ पे क्या दिया जाता है, अगर कोई वस्तु गतिमान अवस्था में है तो गतिमान ही रहेगी, ठीक है। इस तरह से आप लोगों ने पढ़ा होगा। दूसरा लॉ जो दिया गया F equal to M A की बात करेंगे, ठीक है। नेक्स्ट बढ़ेंगे हम लोग अगले क्वेश्चन की ओर। एक तोप से फायरिंग करने के बाद पीछे क्यों हट जाती है? समझ रहे हो, एक तोप से बच्चा फायरिंग करने के बाद यहाँ पे क्या कहा गया, तो यहाँ पे कौन सा नियम होगा, राइट है बच्चा आपका, ठीक है। Recoil after the firing, firing करने के बाद क्या होता है, पीछे की ओर झटका लगता है। तो यहाँ पे न्यूटन का कौन सा नियम यहाँ पे प्रयोग होता है, ठीक है। तो यहाँ इस क्वेश्चन का राइट आंसर आएगा आपका सी, यानी कि न्यूटन का तीसरा नियम, थर्ड लॉ। न्यूटन जो थर्ड लॉ आपका क्रिया प्रतिक्रिया का नियम, ठीक। सेकंड फोर्स नहीं आएगा, थर्ड आएगा बच्चा, ठीक है। यहाँ पे हम लोगों ने जो पढ़ा था यहाँ पे दिया गया बच्चा, ठीक है ना। द फॉर द बच्चा आपका every action there is the equal and बच्चा अपोजिट रिएक्शन, जिसे हम लोग क्रिया प्रतिक्रिया का नियम कहते हैं। क्रिया प्रतिक्रिया थर्ड लॉ आएगा वहां पे। नेक्स्ट बढ़ेंगे हम लोग अगले क्वेश्चन की ओर, क्वेश्चन नंबर 64। अब ये दिखेगा नहीं आप लोगों को, ठीक है ना। अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ेंगे हम लोग। What is the बच्चा इंपल्स इक्वल टू, आवेग की तुल्य क्या होता है, आवेग किसके तुल्य होता है, impulse equal to, what is the impulse equal to, आवेग किसके तुल्य होता है, समझ रहे हो। क्वेश्चन अच्छा है आपका। तो आवेग किसके तुल्य होता है, तो बी इसका राइट आंसर आएगा, चेंज ऑफ मोमेंटम की बात करेंगे, ठीक है। क्वेश्चन नंबर 66, यहाँ पे क्या दिया गया बच्चा आपका स्लीपर जंतु, यहाँ पे क्या दिया गया, ठीक है, तो ये भी अच्छा क्वेश्चन है आपका, किसका, किसे बच्चा हम लोग किसका सामान्य नाम है स्लीपर, यहाँ पे क्या दिया गया बच्चा आपका एनिमल क्यूल की बात करेंगे, स्लीपर एनिमल क्यू के नाम से किसे जाना जाता है, स्लीपर एनिमल क्यू के नाम से किसे जाना जाता है, पैरामीशियम को स्लीपर एनिमल क्यू के नाम से जाना जाता है, ठीक है। नेक्स्ट बढ़ेंगे हम लोग अगले क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन, रीढ़ की हड्डी जिनमें पाई जाती है, जो वर्टिक समझ इन्हें क्या बोलते हैं बच्चा आपका वर्टिब्रेट जो होते हैं, ठीक है, प्राणी जो होते हैं, ये किसके अंतर्गत आते हैं, एनिलिडा के अंदर, ऑर्थोपोडा, निडेरिया के अंदर या कॉर्डेटा के अंदर। तो ये सारे के सारे किसमें आएंगे, कॉर्डेटा जो आपका फाइलम है, इसके अंदर जो भी रीढ़ की हड्डी जिनमें प्रेजेंट होती है इसमें पाए जाते हैं, ठीक है। नेक्स्ट बढ़ेंगे हम लोग, अगला क्वेश्चन क्या दिया गया, किस दवा में एक मधुमेह, जो मधुमेह रोगी जो आपका, ठीक है ना, मधुमेह रोधी दवा के रूप में प्रयोग किया जाता है, विच ड्यूरिंग बच्चा यूज टू एंटी बच्चा आपका डायबिटीज ड्रग्स के रूप में प्रयोग किया जाता है, ठीक है। अच्छा क्वेश्चन है एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से, समझ लो। सभी लोग वीडियो को लाइक और शेयर भी करते रहिए। तो यहाँ पे राइट आंसर क्या आएगा?